बरु भल बास नरक करताता दुष्ट संग जनी देई बिधाता राम सिया राम सिया राम जै जै राम नमस्कार दोस्तों मैं हूँ ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल ममता ज्वे में कैसे हैं आप सब तो यह बताने के लिए कॉमेंट बॉक्स में हमेशा की तरह जै माता दी अवस्य लिखे तो चलिए आज का हमारा वीडियो है कि अगर हमारे पती ही अगर दिल दुखाते हैं अगर हमारे जीवन साथी अगर हमारा दिल दुखाए तो हम क्या करें किस और जाए तो इसी के उपर आज का हमारा वीडियो है इससे पहले दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुँचे तो इसके लिए मैं आपके साथ साथ टिप्स साथ नियम थोड़ा सा सेयर करूंगी तो आप करके देखिएगा कहीं आपको इससे लाव पहुँचे तो चलिए सुरू करते हैं कि वो स साथ टिप्स क्या हैं सबसे पहले मैं आप लोगों से कहना चाहती हूं कि देखिए भगवान न करे कि इस जीवन में किसी को गलत संगत मिले दूष्ट का साथ मिले या ऐसे बैक्ति जो हमारा रोज दिल दुखाए तो भगवान न करे किसी की जोड़ी में या पतनी हो या व सादि होने वाली है या जिनकी हो गई है या जो कुमारी लड्कियां है बहगवान करे कि आपका जीवन साथी अच्छा हो प्यार करने वाला हो इजद देने वाला हो संबान देने वाला हो दूष्ट नहों जो कि आपको रोज दिल दुखाए रोज मारे पीटे रोज आपको अपसब्द बोले दूसरे से साथ रखे तो इसलिए भगवान को रोज प्रे करिए कि जो मिले या जो मिला है कभी उसका जो स्वभाव है वो कभी चेंज नहों अगर वो प्यार करता है तो कल किसी की नजर लग गई और फिर वो आदमी हमें अच्छे से हमारा रिस्पेक्ट नहीं कर रहा है रोज हमें दो बात सुना रहा है हमारा दिल दुखा रहा है अपमान कर रहा है और लास्ट बात है कि हमें मार भी रहा है यह पूजा पाट अपने घर में करिए मैं कई या जो मिल चुका है वो हमीशा सही रहे उसका रास्ता कभी बिगड़े ना कहा गया ना कि भवान दूष्ट का संग किसी को ना दे दूष्ट संग जनी देई विधाता जो एक चौपाई है रमायन की मैं आपको सुना देती हूं कि बरुभले बास नरक करताता दूष्ट संग जनी देई विधाता तो भवान न करें कि किसी को दूष्ट का संगत मिले जो दूष्ट रूज आपको पीना पहुचा है सबसे जो हमारी पहला नियम है बता दें की उस आदमी को हम सुधारने के लिए सारे नियम अपनाएंगे जितनी हमारे अंदर छमता है, जितनी कैपेसिटी है उसको सुधारने में हम जी जान लगा देंगे ऐसा नहीं है कि हर जगा पती ही गलत होते हैं पत्नियां भी सब सही नहीं होती पत्नियां भी ऐसा नहीं है कि सब पत्नियां अच्छी ही होती है दिल नहीं दुखाती है तो इसलिए हम लाख कोसिस करेंगे कि वो आदमी सुधर जाए अपनी तरब से माली जे सब को जीवन साथी अच्छा ही नहीं मिलता ऐसा नहीं है कि पती को अच्छी पत्नी ही मिल गई और पत्नी को अच्छा पत्नी ही मिल गया जब सभी लोग अच्छे ही मिलते मन के लायक ही मिलते तो दुनिया में कश्टी क्यों होता तब तो कष्टी नहीं आता, कोई दुखी नहीं होता, कोई किसी को अपमाल ही नहीं करता जब सब दुनिया एक जैसे एक समान सूचने लगे, एक जैसा बेवहार करने लगे, एक जैसा उनका बिचार होने लगे तब तो दुनिया में किसी प्रकार का दुखी नहीं रह जाता कोई पती-पत्नी में जगड़े ही नहीं होते तो यही बात है कि माल लिजे कि अगर उस तरीके का आपका जीवन साथी नहीं है पती-पत्नी दोनों के लिए पत्नी वैसी नहीं है या पती वैसा नहीं है तो सबसे पहला नियम है कि आप उनको सुधारने की पूरी कोशिश करिए जितना आपसे सुम्भा हो जितना possible हो जरूर कोशिश करिए क्योंकि बहुत सारे लोग हैं कि थोड़ा सा हम सही रास्ता दिखाते हैं तो सुधर भी जाते हैं ऐसा नहीं कि जो बदमास है जो गलत है जो दुष्ट है वो सुधरे गाई नहीं ऐसा नहीं तो थोड़ा सा हम सबसे पहले कोसिस करेंगे क्योंकि कोसिस करने वाले की हार नहीं होती तो यह हमारा पहला नियम हो गया दूसरा नियम क्या है दूसरा टिप्स क्या है कि माल लिजे कि जिसका जीवन साथ ही अच्छा नहीं है क्योंकि आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आ करते हैं मैं這邊 whammy perspective कीवाल हम हमेंस हम से सीधे मुषraphी ने करते बिल्कुल प्यार ने करते तो बताः यह कौन से अच्छी बाती यह जितने पती सुन रहे हैं उनके बता दे रहे हूं जो अपनी वाइफ का रिस्पेक्ट नहीं करते हैं तो कभी जीवन में सफल बैक्ती बनने का उमीद छोड़ दीजिए क्योंकि जो अपनी घर की ग्री लक्षमी का आदर नहीं करता हूँ आदमी आगे कैसे बढ़ेगा बढ़ी नहीं सकते बले लाखो कोशिस कर यह रात दीन एक कर दिजिए लेकिन आप घर की ग्री लक्षमी अगर खुस नहीं है तो आप कभी आगे नहीं बढ़ सकते कभी ऐसा नहीं है कि आप बहुत अधिक बहुत उचाईयों तक जा सकते हैं कुछ भी नहीं कर सकते हैं बहुत आगे बढ़ेंगे कुछ दिनों तक लेकिन ऐसा नहीं है कि बहुत उचाईयों पर पहुच जाएंगे और इधर वाइफ बिलख रही है तो यह बहुत गलत है जितनी पती हैं उनके लिए मैं बता देती हूँ और आप लोग का यह भी कॉमेंट आता है कि हमारे हस्बेंट का दूसरे से साथ है हमारी वाइफ का दूसरे से संगत है दूसरे से रिलेशन है तो यह बहुत गलत है मैं कई वीडियो जिम बता चुकी हूँ कि अपनी पती के होते हुए अगर आप तीसरे के साथ अगर इन्वाल्व हैं तीसरे के साथ रिष्टा रखे हैं तो जीवन में बहुत बड़ा पाप कर रहे हैं आप सोच रहे हैं कि कोई जान नहीं रहा है जैसे कोई देख नहीं रहा है लेकिन जानते हैं आप पाप कभी छुपता नहीं है यह मत सोची कि कोई नहीं देख रहा है भगवान सब नयाय करने वाले हैं और कोई देखे ना देखे आस परुस देखे ना देखे वाइप जान ना जाने हस्मेंड जाने ना जाने लेकिन भवान सब देख रहे हैं तो भवान से डरिये थोड़ा सा जरूर डरिये फिर आदमी सोचता है क्या रहे हम तो इतना पूने परताप कर रहे हैं इतनी दान उपदान कर रहे हैं फिर हमारे घर में बढ़ उत्री क्यों नहीं है हम रह सकते हैं कोई भी हो पती हो या पत्नी और तीसरा जो टिप्स है थोड़ा समय आपको बता दे रहे हूं आप लोग बिल्कुल चिंता मत कीजिएगा हस्मेंड हो या वाइफ हो कोई भी हो अगर जीवन साथी या पती या पत्नी दिल दुखा जाए तो कुछ देर के लिए सा जरूर बोलेंगे ये सब बिल्कुल मत कीजिए बिल्कुल चुप हो जाएए सांत हो जाएए और थोड़ा देर के लिए आप अपने पूजा मंदिर में जाके बैठ जाएए अगर मालीजे दिमाग काम करना पूरा बंद कर दिया है कहीं कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है और सामने वारा दिल पे दिल दुखाये जा रहा है तो आप वहां से कुछ देर के लिए हट जाएए वहां खड़ा होके मूँ लगके जगड़ा करनी की कोई जरूरत नहीं है सांत हो जाएए क्योंकि सांती बहुत जरूरी है मैं अपनी वीडियो में बताई भी हूँ कि दो से रखिए एक रामायन जी की जो पुस्तक आती है बड़ी और छोटी साइज में वह आप चुरूर रखिए और कुछ देर के लिए आप रामायन पढ़ना सुरूर कर दीजे अगर कोई आपका दिल दुखाया है बहुत दिल में दर्द है बहुत मन में जैसे आंसू आ रहा ह तो कोई बात नहीं आपको ताकत कहां मिलेगी वह चीज आप अपने पूजारू में बैठके रामायन पढ़ना दिया जला के शुरू कर दीजे ऐसा नहीं है कि हम उसके साथ जगडा लड़ाई जबाब सवाल उस समय पे करें इतनी कंट्रोल में कर लिजे कि सामने वाला बहुत आप जो दुनिया आराम नहीं दे सकती वह रमायन पढ़ने से आपको बहुत आराम मिले यह हो गया दिसरा नियम और चौता तो आप वहां से थोड़ी देर के लिए हट जए। जितना हुसा आदमी को चिलाना है, कहना है, दिल दुखाना है, अपमान करना है आप वहां से एक तम मूँ में ताला लगा के वहां से हट जाए थोड़ी देर के लिए गंभीरता से वहां से चले जाए बिलकुल आप वहां खड़ा मत रहें कि वह आदमी और भी ज्यादा आपका इंसल्ट करें अपमान करें तो इसलिए आप महां से हट जाए तो ये होगे हमारा चोथा नियुद पांचवा टिपस क्या है कि कभी भी हस्बंड वाइफ के जगड़े में तिसरी को इन्वाल्ब मत किजी वो आदमी कितना भी आपका खास क्यों नहीं कभी नहीं हस्मेंट वाइफ के जगड़ा को हस्मेंट वाइफ ही सुलजा ले तो ज्यादा अच्छा है अगर पती पतनी में कोई दिल दुखाता है तो तुरत किसी से कुछ बताईए मत बहुत अधिक हो जा है जान जाने लगे तभी आप किसी से बताईए नहीं तो हस्मेंट वाइफ के हर छोटी बात को आप तिसरे को मौका भी मत दीजिए और तिसरे को तुरत मत बताईए यह भी अच्छा नहीं है माली जिए वही हस्मेंट आपके गुस्से की वजह से कहीं आपका दिल दुखा दी और फिर वह आदमी बाद में पच्छता आएगा फिर उसको कहीं आपके उपर दयाएगी तरस आएगी को मैंने क्यों ऐसी गलती कर दी और फिर आप अगर तीसरे को बता देंगे तो सब सही भी हो जाएगा और तीसरा आदमी हमीशा के लिए उसके मन में बैठ जाएगा कि इन लोगों के बीच में इसी तरीके से रिस्ता है तो इसलिए कभी तीसरे को अपने रिस्ते में इंबॉल्ब मत कीजिए और छटा नियम थोड़ा समय बता दे रहे हूं कि देखिए किसी को बहुत ज़्यादा इज्जत भी दे दीजे बैलू भी दे दीजे उस आदमी को मत देने लगें पती हो या पत्नी बैलु देनाए रिस्ट करना आनधर करना ने लेकिन और फिर वह और आदमी आपका मानकर रहा है दिल दुखा रहा है उसको हाजम ही नहीं हो रहा है एक लोग रिस्पेक्ट करो तो एक लिस्पेक्ट को बहुत अच्छे से लेते हैं अपन आदर करवाना चाहते हैं लेकिन इक इक लोग है ना कि बहुत ज़्यादा दे दो तो सर के उपर चड़ जाते हैं तो इसलिए उनको हजम ही नहीं होती बरदास्त नहीं होता तो अगर वह नहीं लेना चाहते हैं उस तरीके का रिस्पेक्ट और आदर तो मत कीजिए मत कीजिए कुछ देन के लिए छोड़ दीजिए क्योंकि बार बार कोई दिल दुखाए बार बार अपमानित करें वो भी अच्छा नहीं है अपमान भी उतना ही सो जितना की हम सो सकें इतना ना सो की हम मतलब हमसे बरदास्त ही ना हो और हमारे बरदास्त की जो सीमा है वो खतम हो जाए तो इसलिए रिस्पेक्ट देखे कि यह आदमी रिस्पेक्ट देने लायक है कि नहीं है देने लायक है तभी रिस्पेक्ट देंगे अगर देने लायक नहीं है अपी कर आकर आपको चाय डंडे लगा है वैसे आदमी को रिस्पेक्ट देने की क्या जुरूरत है नहीं देंगे जो respect पाने लाइक है उसी को हम रिस्पेक्ट देंगे जो आकर हमारा अपमान करें insult करें हमारे उपर हाथ छोड़े वैसे आदमी को हम क्यों respect देंगे नहीं देंगे कभी नहीं देंगे तो इसलिए इस तरीके के अगर आदमी है तो पहले तो करिए क्योंकि आप लोग बोलते कि मार पिट करते हैं घर में आते हैं तो डंडा हमारे उपर उठाते हैं तो ऐसे लोगों को रिस्पेक्ट देनी की जरूरत नहीं है मैं जहां सिखाती हूं जहां मैं बोलती हूं कि विश्णु भगवान मानिये और पत्नी को लक्षमी जी मानना चाहिए वहीं मैं सिखाऊंगी में की अगर आदमी आपका रिस्पेक्ट नहीं करता आपके उपर हाथ उठाता है डंडे उठाता है तो हम कभी विश्णु भगवान हम भगवान का आपको दर्ज़ा दे रहे हैं आपका आप संमान कहीं जा रहे हैं और आप अमारे आपमान कि Mendel रहे हैं हमारा दिल तोड़ रहे हैं तो हम कभी नहीं देंगी तो यह हो गया हमारा छठा नियम सात्वा नियम क्या है कि अगर जीवन साथी आपका दिल दुखाता है पती-पत्नी में कोई भी हो तो आप कुछ दिनों के लिए उनसे गंभीर रही है जादा चड़-चड़ के बोलने जाने की कोई जरूरत नहीं है जो हमसे बोल नहीं रहा है हम कोसिस करेंगे पहले मैं कई वीडियो में सिखा चुकी हूं बता चुकी हूं कि अगर लीडी जी नरम हो जाए थोड़ा जुक जाए और इस ता हमारा खराव नहों तो ठीक है कर लेंगे कोई बात नहीं है अपने रिष्टी को बचाने के लिए जुकना ही सबसे सही रास्ता है लेकिन अगर जीवन साथ ही रोज दिल दुखाता है रोज अपमान करता है तो कुछ दिनों के लिए गंभीर हो जाईए ये भी मैं बताऊंगे ऐसा नहीं है कि आप रोज हमारा अपमान करेंगे और फिर मैं आपको जुक के बोलने जाऊंगे जुक के बोलने जाऊंगा तो कुछ दिनों के लिए गंभीर हो जाईए चुप रही है जितना जरूरत है उतना ही बोलिए हस्वेंट से उतना ही बोलिए वाइप से खुद ही सबक सीख लेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा सम्मान भी दे देते हैं तो लोगों को पच्चता नहीं है तो इसलिए कुछ दिन के लिए गंभीर हो जाएए मन नहीं लगता है तो टीवी देखिए मुबाइल देखिए गाना गाईए सबसे बढ़ियां जो उपाए मैं बता देती हूँ कि कभी भी मन उदास हो किसी दिने अपमान किया है दिल तोड़ा है तो थोड़ा सा आपको गाना गाना चाहिए जो ही गाना आपको पसंद है जो याद है उस गाना को थोड़ा सा गुन गुनाईए जोडों से गाई है सामने वाला खुद ही जलेगा तो इसलिए तोड़ा सा गाना गाई है तो यही हमारे कुछ साथ टिप्स थे नियम थे मैं बहुत सोच समझ कर यह बनाई क्यूंकि आप लोगों के जो भर-भर के कमेंट्स आ रहे थे वह सुनकर मुझे बहुत दर्द होता है और जो महिलाएं हैं वो बोलती है कि जितनी नियम है वो सिर्फ महिलाओं के लिए ही क्यूं बना है पती सिर्फ अपमान करें हम लोग करें तो नहीं ऐसी बात नहीं है देखिए मैं पतियों के लिए भी कई वीडियोज बना चुकी हूँ तो अगर आप चाहे तो चेकाउट कर सकते हैं ऐसा नहीं है दोनों को समान द्रिष्टी से देखना है समान आदर करना है समान रिस्पेक्ट देना है तब जीवन की गाड़ी आगे प्यार से बढ़ेगी एक आदमी जान देगा कभी नहीं बढ़ेगी एक आदमी जान दे रहा है और एक आदमी उसको कोई इजत ही तो कैसे घर सुखी रहेगा तो इसलिए मैं आज ये वीडियो बनाई तो यहीं तक था आज हमारा वीडियो आसा करती हूं कि इस वीडियो से आप लोग को कुछ लाब मिलेगा तो फिर मिलती हूं एक नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार स्वस्त रहे सुरक्षित रह और अपनी रिस्ते को कभी बर्बाद मत कीजिए